नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, हमारे वीडियोज़ की रेगुलर अपडेट्स के लिए हमें फॉलो या सब्सक्राइब करना न भूलें। दोस्तों, मानव शरीर में प्राकृतिक तौर पर कई जगह तिल होते हैं, परंतु दोस्तों ज्योतिष के आधार पर आज हम आपको शरीर के कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में बताने जा रहे हैं जहां तिल होना अच्छा या शुभ माना जाता है। पहला पॉइंट है दोस्तों, हथेली पर तिल होना। दोस्तों, हथेली पर तिल होना शुभ तथा अच्छा माना जाता है। ज्योतिष के आधार पर ऐसा माना जाता है कि जिन लोगों की हथेली पर तिल होता है, खास करके जिनका तिल बंद मुट्ठी के अंदर आता है, वह लोग अपने जीवन में बहुत तरक्की करते हैं। वे लोग बहुत लक्की लोग होते हैं। दोस्तों, दूसरा स्थान है नाक पर तिल होना। हालांकि दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि जिन लोगों के नाक पर तिल होता है वे लोग थोड़े नखरेले स्वभाव के होते हैं, लेकिन इसके साथ यह भी सच है दोस्तों, जिन लोगों की नाक पर तिल होता है वे लोग दिल के बहुत अच्छे व सच्चे होते हैं। साथ ही दोस्तों, उनको अपने कैरियर में बहुत अच्छी ग्रोथ मिलती है। तीसरा स्थान है दोस्तों, ठोड़ी पर तिल होना। ठोड़ी पर तिल होना सीधे तौर पर शुभ संकेत है। ऐसे लोगों के हर वक्त बिगड़े काम बन जाते हैं। जिन लोगों के ठोड़ी के बीचों बीच तिल होता है, ऐसे लोगों की अपने पार्टनर के साथ बहुत अच्छी बनती है। साथ ही दोस्तों, ऐसे लोग फाइनेंस में भी बहुत अच्छे रहते हैं। और चौथी जगह है दोस्तों, पीठ पर तिल होना। जिन लोगों के पीठ पर तिल होता है वह स्वभाव के काफ़ी रोमांटिक होते हैं, वह घूमने फिरने के शौकीन होते हैं। ऐसे लोग बहुत खुशमिजाज लोग होते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही, परंतु दोस्तों मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए कि आपके किस जगह पर तिल है। तो दोस्तों, आपसे आज्ञा चाहूँगा, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय माता दी।